हलो स्टुडेंट्स गुड मॉर्निंग तो आप अपने बारे में तो फर्स्ट लाइन में लिखेंगे पहले अपना नाम माई नेम इज सपोस्ट आपका नाम आयूस राज है तो माई नेम इज आयूस राज नेक्स्ट लाइन है आप कितने बर्स के हो? हाव ओल्ड आरी हो? आय्म सिक्ष यर्स ओल्ड अगर आप शिक्स यर्स के हैं तो शिक्स लिखेंगे व्य तो फा Schwe detal के हैं तो फाइब लिखेंगे Third line है I read in class UKG I read in class UKG My class UKG में परता हूँ Fourth line है I read in महात्मा गान्धी शिक्षन संस्थान सबसे पहले अपना नाम लिखेंगे My name is next second line में लिखेंगे आप कितने साल के हैं Six years old Third line में आप किसी स्कूल में परते हैं I read in class UKG Fourth line में आप किसी स्कूल में परते हैं तो महात्मा गान्धी में I read in महात्मा गान्धी शिक्षन संस्थान Fourth line में लिखेंगे Fifth line में पापा का नाम My father's name is My father's name is Suppose that आपके पापा का नाम अनील कुमार है या अनील मिस्रा है या अनील जा है या जो भी है तो अपने पापा का नाम लिखना है ठीक है Last line है My mother's name is आपकी अपने ममी का नाम लिखना है My mother's name is रानी है तो रानी लिखना है सविता है तो सविता लिखना है जो भी नाम है आपकी ममी का अपने मामी का नाम लिखना है थाइंक यू